राजाने दिल्ली में तकरीबन सभी लोग बिजली पर मिल रहे सबसीडी का फायदा उठा रहे हैं लेकिन आप इसको आगे भी बढ़ाने के लिए लोगों को एक नमबर पर मिस्पॉल देनी होगी जिसके बाद बिजली उपभोकता सबसीडी पाने के हकडार होंगे चली जानते हैं पूरी खबर राजाने दिल्ली में सभी उपभोकताओं को सबसीडी से बाहर निकलने या एक उक्टूबर से मुफ्त बिजली प्राप्त करने का विकल दिया जा रहा है साथ ही इसके लिए शरिवार को आयोजित बैटिक का एज़ेंडा दिल्ली सरकार द्वारत दी जाने वाली बिजली सबसीडी के आप्ट इन और आप्ट आउट की प्रक्विया को सरल बनाना था इसे के चलते अब बिजली सबसीडी दिलाने के लिए जल्ड ही दिल्ली सरकार मेंज़ कॉल नंबर जारी करने वारी है इस नंबर पर रजिस्ट्रेशन कराकर थी बिजली उप्रोगता सबसीडी पाने के हकदार होंगे इसको चुनने पर ही मुफ्त बिजली या सबसीडी का लाव दिलेगा ऐसे में उपमोखी मंत्री मनेश्ट सोधिया ने बताया कि सरकार हमेशा ये सुनिश्चुत करने का प्रयास करती है कि दिल्ले के प्रत्येक नागरिक तर सभी सुविधाएं वहतर धन से पहुँच सके इस दिशा में सबसीडी विकल्ब चुनने की प्रक्रिया को आसान बनाने का फैसला दिया गया है रेपोर्ट्स की माने तो सबसीडी लेने के लिए लोगों को मिस्ट कॉल या वाटसर पर रजिस्ट्रेशन का विकल्ब मिलेगा साथ ही दिल्ली वासियों के पास बिल के साथ अटैच एक फॉर्म भरने के अलावा बिल पर QR कोड को स्कैन करके या डिस्कॉम केंडर पर पहुँचकर सबसीडी के लिए अपना विकल्ब चुनने की पीस्तु विधा होगी इस समय की बात करें तो बिजली सबसीडी का लाव 47,11,176 परिवार उछा रही है